हेलो बच्चों, पांचवी बोर्ड परीक्षा 2024 के लिए कक्षा पाँच की गणित का जो पेपर है वो आपके सामने है। ये पेपर आपके बोर्ड के द्वारा जारी किया गया है 2024 के परीक्षा के लिए। तो इस टाइप का आपका जो पूरा पेपर आने वाला है, पूरा पेपर आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखना और सभी प्रश्नों को आप अच्छे से सोल्व कर लेना ताकि आपका जो 2024 का बोर्ड का पेपर होगा वो आप है जो पूरे में से पूरे नंबर ला पाएंगे। अगर आप है जो 80 नंबर का आपके पेपर होगा और 80 में से 80 नंबर लाना चाहते हैं तो वीडियो को शुरू से अंत तक देख लेना, आपके सारे प्रश्न जो सही हो जाएंगे। ढाई घंटे का समय मिलेगा और 80 नंबर का पेपर होगा। यहाँ पर आपको अपने रोल नंबर लिखने, ठीक है, अंकों में, और यहाँ पर लिखने आपको शब्दों में। जो भी आपके रोल नंबर आए उसको आपको अंकों में और शब्दों में यहाँ पे लिख लेना है। और इस प्रकार का आपका जो गणित का पेपर है वो आने वाला है। प्राथमिक शिक्षा अधिगम स्तर मूल्यांकन 2024। तो इस प्रकार से आपका पूरा पेपर आएगा और आपको जो उत्तर है, आपको जो प्रश्न के सामने जो संख्या दे रखी है, खाली स्थान दे रखा है, वहाँ पर इनके उत्तर देने या प्रश्न के नीचे आपको जो इनके जो उपलब्ध स्थान है वहीं पर आपको जो इसको उत्तर देने हैं। इनकी जो भी प्रश्न पूछे गए इन सभी का उत्तर आपको इसी क्वेश्चन बुकलेट में देना है। जैसे पहला प्रश्न आपके सामने है और इस पूरे पेपर की जो पीडीएफ है वो आपको ऐप के ऊपर मिल जाएगी या फिर आप व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज कर देना और पाँचवीं का जो व्हाट्सअप ग्रुप है उसको भी ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर भी आपको इसकी पीडीएफ उपलब्ध करवा दी जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके पहला प्रश्न शुरू करते हैं। इसमें न्यून कोण क्या है, इनमें से कौन सा न्यून कोण है? तो न्यून कोण कहते हैं नब्बे डिग्री से कम वाले मान को। ऐसा कोण जिसका मान नब्बे डिग्री से कम होता है उसको हम न्यून कोण कहते हैं। तो इनमें से न्यून कोण कौन सा हो जाएगा जिसका मान नब्बे से कम है? तो साठ डिग्री, तीन सौ दस डिग्री, नब्बे डिग्री और सौ डिग्री। तो जो नब्बे से कम है वो आपका न्यून कोण हो जाएगा ऑप्शन अ, इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर हम लिखेंगे इसमें अ। तो फिर ये नब्बे डिग्री वाले कोण को क्या कहते हैं? नब्बे डिग्री वाले कोण को कहा जाता है समकोण। ऐसा कोण जिसका मान नब्बे डिग्री होता है उसको हम समकोण कहते हैं। और जो नब्बे से ज़्यादा होता है उसको हम कहते हैं अधिक कोण। ऐसा कोण जिसका मान नब्बे से अधिक और एक सौ अस्सी डिग्री से कम हो उसको कहते हैं हम अधिक कोण। और जिसका मान एक सौ अस्सी डिग्री होता है उसको कहते हैं हम सरल कोण। इस एक सौ अस्सी डिग्री के कोण को कहते हैं सरल कोण। ये एक सीधी लाइन बनती है और ये समकोण में एक एल जैसी आकृति बनती है। ये जो एल बन रहा है वो आपके समकोण है। सीधी लाइन जो है वो आपके एक सौ अस्सी डिग्री का कोण है। ठीक है, तो ये दोनों आपको अच्छे प्रकार से याद रखना है। पहला प्रश्न आपके एक नंबर का इस प्रकार से अब सदम में पूछा जाएगा। फिर आपके दूसरा प्रश्न है ये, चांदी की सहायता से निम्न कोणों का मापन करके कोण का नाम लिखना है। तो ये एल जैसी आकृति दिखाई दे तो बिना ही मापे आप इसका उत्तर कितना लिखेंगे, जहाँ पर इस प्रकार की आकृति आपको दिखाई दे तो वहाँ पर इसका जो माप है वो कितना हो जाएगा, नब्बे डिग्री हो जाएगा। तो इसका जो उत्तर हम लिखेंगे नब्बे डिग्री।
और नब्बे डिग्री के कोण को क्या कहते हैं हम? नब्बे डिग्री के कोण को कहते हैं समकोण। तो इसका जो उत्तर है वो हम लिखेंगे यहाँ पे। नाइन्टी डिग्री के एंगल को क्या कहते हैं? राइट एंगल कहते हैं अंग्रेजी में, और हिंदी में इसको समकोण कहा जाता है। ये जो कोण है वो, ये कोण आपके तीस डिग्री से ज़्यादा और ये मतलब पैंतालीस डिग्री से कम, लगभग ये आपके चालीस डिग्री का ये कोण बन रहा है। तो इसका उत्तर लिखेंगे हम यहाँ पे चालीस डिग्री। अब चालीस डिग्री का है तो नब्बे डिग्री से कम वाले कोण को क्या कहते हैं? न्यून कोण कहते हैं। तो इसका जो उत्तर लिखेंगे हम न्यून कोण लिखेंगे, न्यून कोण। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपके ये है कि 1905 और 1907 के बीच की संख्या क्या है? तो पाँच के बाद में सात आ रहा है डायरेक्ट, तो बीच में कौन सी संख्या छूट रही? छः वाली छूट रही है, जिसके भी लास्ट में छः ऑप्शन में वो अपना आंसर हो जाएगा। इसके चार है ये नहीं होगा, इसके तीन है ये भी नहीं होगा, इसके छः है तो ये अपना आंसर हो जाएगा, इसके आठ है तो ये भी नहीं होगा। तो जो इसके लास्ट में छः दिखाई दे रहा है वो केवल एक ही ऑप्शन में छः दिखाई दे रहा है, तो इसका उत्तर हम करेंगे उन्नीस सौ छः। तो यहाँ इसका उत्तर क्या हो जाएगा आपके स वाला उत्तर सही हो जाएगा। देखो बाकी सभी संख्या सेम है, उन्नीस उन्नीस, तो इसमें भी उन्नीस है, इसमें जीरो पाँच, इसमें जीरो सात है, तो बीच में क्या आएगा? जीरो छः वाला आएगा। तो जीरो छः वाला आपके ऑप्शन स में दे रखा है। फिर आपके अगला प्रश्न है चौथा, इसमें आपको ये जो अंक दे रखे हैं इनका प्रयोग करते हुए सबसे बड़ी संख्या बनानी है पाँच अंकों की। ये अंक दे रखे हैं इनकी सबसे बड़ी संख्या बनानी है और इनसे सबसे छोटी संख्या भी बनानी है। फिर बनी हुई बड़ी संख्या और छोटी संख्या का अंतर भी ज्ञात करना है। तो बड़ी संख्या बनाने के लिए बड़ा अंक पहले लिखेंगे, ये जीरो से पाँच तक गिनती है तो इसमें हम बड़ा अंक पहले लिखेंगे। सबसे पहले आएगा इसमें आपके पाँच, पाँच के बाद में आएगा चार, चार के बाद में तीन, तीन के बाद में दो, दो के बाद में एक, एक के बाद में ज़ीरो। तो ये पाँच जो पाँच छः जो नंबर दे रखे थे इनकी सहायता से हमने ये बड़ी संख्या बनाई तो ये आंसर होगा। इससे फिर आपको छोटी संख्या बनानी, तो छोटी संख्या बनाने के लिए जो इसको उल्टा लिखेंगे जीरो एक दो तीन, इसके बाद में चार और पाँच। ये जो जीरो है वो यहाँ आ जाएगा फिर एक और दो के बीच में, तो एक जीरो दो तीन चार और पाँच। इसकी जगह लिखेंगे हम एक जीरो दो तीन चार और पाँच। और फिर आपको इसमें तीसरे में क्या करना है, अंतर भी चेक करना है कि बनी हुई संख्या में बड़ी संख्या में और सबसे छोटी संख्या में अंतर क्या है। तो बड़ी में से छोटी को घटा लेंगे तो इसका जो उत्तर आपके आ जाएगा। दस में से पाँच घटाएंगे, एक उधार लेंगे इसमें से, तो यह उधार देगा तो दस हो जाएगा, दस में से पाँच गए तो पाँच, फिर यहाँ पे ज़ीरो हो जाएगा, फिर यहाँ पे उधार लेंगे तो दस हो जाएगा, दस में से चार गए तो छः बचेंगे, फिर यहाँ पे बचेगा आपके एक, एक में से तीन नहीं जाता फिर उधार लेंगे, ग्यारह में से तीन जाएगा तो आठ बचेगा, और यहाँ बचेंगे दो, दो में से दो गए तो ज़ीरो, और चार में से ज़ीरो गया तो चार, और पाँच में से एक गया तो चार। तो चवालीस हज़ार आठ सौ पैंसठ इसके आंसर आएंगे। इन दोनों का अंतर चवालीस हज़ार आठ सौ पैंसठ है।
क्वेश्चन नंबर पाँच में आपको चित्र दे रखे हैं, इनको तीन बटा चार और एक बटा दो भाग को छायांकित करना है। इन तीन बटा चार का मतलब क्या होता है? टोटल चार भाग इसमें से तीन में कलर करना है। और एक बटा दो का मतलब क्या है? दो भाग जिसमें एक में कलर भरना है। तो हम इनको यहाँ पे कलर से भर देते हैं, तीन बटा चार और ये वाला जो है एक बटा दो वाला। <clears throat> तीन बटा चार में आपके केवल एक ही छूटेगा, इसमें तीन में तो कलर भरा जाएगा, इस तीनों में तो कलर भरा जाएगा, बाकी ये एक को खाली छोड़ देंगे। तो हम इसको क्या करते हैं, कलर कर देते हैं। यहाँ इसी प्रकार से आपको भी यहाँ पे कलर भर देना है ताकि वहाँ पर आपको जो अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो ये आपको छायांकित इस प्रकार से कर देना है। ये छायांकित कर लिया हमने चार में से तीन भाग को, वैसे आपको बाकी इसमें भी दो में से एक भाग को छाया में भर देना है। तो छाया में करने के लिए इसको हम इस प्रकार से बना लेते हैं। तो ये इस प्रकार से इसका आधा भाग वो छायांकित हो जाएगा। आपको ये बाहर नहीं निकालना है, इसको जो आराम से थोड़ा सा सही से भरना है। तो इसका उत्तर हो जाएगा तीन बटा चार का ये, और ये उत्तर हो जाएगा आपके एक बटा दो का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। यहाँ पर तीन को तीन से गुणा किया तो कितना है, तीन तीन नौ आ रहा है। तो एक को तीन से गुणा करें तो कितना आएगा, तीन एकम तीन आ जाएगा। बस इसका उत्तर कितना भरेंगे, इसमें तीन भर देंगे। यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि पाँच से पंद्रह बना रहे हैं, तो पाँच से पंद्रह कैसे बन रहे हैं, इसको इंटू करेंगे तीन से, ठीक है, पाँच तिया पंद्रह। अगर ये नहीं पता है कैसे इंटू करना है तो फिर पाँच का पंद्रह में भाग दे दो, तो पंद्रह में पाँच का भाग जाएगा आपके तीन बार, पाँच तिया पंद्रह होता है। तो फिर तीन को इससे गुणा करेंगे तो पंद्रह हो जाएगा। तो दो को भी किससे गुणा करना पड़ेगा, तीन से ही गुणा करना पड़ेगा। तो ऊपर कितना आएगा, दो तिया छः आ जाएगा। इसका जो उत्तर आपके छः बटा पंद्रह आएगा। इसी प्रकार से आपको इसका जो सवाल नंबर दो है वो हल करना है। इसमें ये कि अध्यापिका कक्षा के प्रत्येक छात्र को दो टॉफ़ियाँ देना चाहती हैं। कितनी टॉफ़ियाँ, दो टॉफ़ियाँ। एक स्टूडेंट को दो टॉफ़ियाँ मिलेगी, दो चॉकलेट मिलेगी। यदि कक्षा में अठारह छात्र हैं, एक उस दिन कक्षा में अठारह विद्यार्थी थे, तो अध्यापिका को कुल कितनी टॉफ़ियों की आवश्यकता पड़ेगी? एक को दो टॉफ़ियाँ देनी है और अपनी क्लास में अठारह विद्यार्थी हैं, तो टोटल कितनी टॉफ़ियाँ चाहिए? तो उसके लिए हम क्या करेंगे, गुणा करेंगे। ज़्यादा का पूछे, एक का देख के ज़्यादा का, तो फिर आपको गुणा करना है। तो गुणा करने के लिए हम क्या करेंगे, अठारह को गुणा करेंगे दो से, तो अठारह दूनी कितना हो जाएगा, ये छत्तीस टॉफ़ियों की आवश्यकता पड़ेगी। इसका जो उत्तर है वो लिखेंगे हम छत्तीस टॉफ़ियाँ। ये वैसा ही सवाल है जैसे एक पेन का मूल्य, एक पेन का है जो पाँच रुपये, आपसे पूछे कि चार पेन का कितना होगा, तो हम क्या करेंगे, पाँच को चार से गुणा कर देंगे, पाँच चौक बीस हो जाएगा। ऐसा ही जैसे मान लो एक का मूल्य पाँच रुपये है, तो आप मुझे सौ पेनों का मूल्य कितना होगा, सौ पेन का मूल्य कमेंट करके बताना। देखिए एक पेन पाँच रुपये में आता है और आपको सौ पेन लाने तो कितने रुपये उनको देने पड़ेंगे, कमेंट करके इसका उत्तर बताना।
अगला प्रश्न है कि सूत्र एक न्यून पूर्वेण और परम मित्र की सहायता से इसका आपको मान ज्ञात करना है। तो इसमें से इसको घटा के लिख लेना, डायरेक्ट लिख लेंगे तो भी इसका आंसर आपको मिल जाएगा। तो बारह में से चार गए तो आठ बचेंगे। लास्ट में आठ किसके आ रहा है? केवल एक ही संख्या जिसके आठ है वो है अट्ठाईस, बस यही अपना आंसर होगा। और यहाँ सात बचेंगे, सात में से पाँच गए तो दो, इनके अट्ठाईस यहाँ पे शेष बचेंगे। तो इसका उत्तर कितना होगा आपके ब ऑप्शन हो जाएगा अट्ठाईस। अगला प्रश्न है, आधार दस पर सूत्र निखिलम द्वारा गुणा करना है। पहले तो निखिलम द्वारा गुणा करने के लिए आपको विचलन ज्ञात करना पड़ेगा। आधार कितना है इसमें? आधार है आपके इसमें दस, तो विचलन ज्ञात करना पड़ेगा दस का और ये चौदह का और ग्यारह का। सबसे पहले चौदह का विचलन ज्ञात करते हैं, चौदह का विचलन। तो विचलन ज्ञात करने के लिए चौदह में से हम दस को घटा लेंगे तो उत्तर कितना आएगा आपके प्लस के चार। और इसी प्रकार से ग्यारह का विचलन ज्ञात करना है, ग्यारह का विचलन, तो ग्यारह में से हम दस को घटा लेंगे। जो भी संख्या दे रही है उसमें से आधार को घटाया जाता है। तो ये दस को हमने दोनों में से घटाया, चौदह में से और ग्यारह में से। चौदह वाले में चार बचेंगे और ग्यारह वाले में एक बचेगा। ठीक है, इसमें कितना बचेगा? एक। अब आपको इनका सूत्र निखिलम के द्वारा गुणा करना है। तो यहाँ पर आपको लिखनी पड़ेगी संख्या, क्या लिखनी है यहाँ पे? संख्या। यहाँ लिखेंगे हम विचलन, यानी कि कौन सी संख्या का विचलन कितना है। विचलन दोनों प्लस में है तो इसका मतलब संख्या दस से बड़ी है। संख्या है हमारे पास में चौदह और दूसरी है ग्यारह। चौदह का विचलन कितना हुआ? प्लस के चार। और ग्यारह का विचलन कितना हुआ? प्लस का एक। अब इसमें आगे क्या करना है, यहाँ तक लिख लिया, फिर आपको एक लाइन और खींचनी है, आड़ी लाइन, फिर आपको इसमें नीचे बट्टे में एक लाइन और खींचनी है। अब यहाँ पे इस चौदह में इसका तिरछा जोड़ना है, तो चौदह में जोड़ेंगे एक, या ग्यारह को लेंगे तो इसमें तिरछा जोड़ेंगे चार को, तो दोनों में से किसी एक को जोड़ के लिख लेंगे। हम चौदह में एक जोड़ रहे हैं तो ये हो जाएगा आपका चौदह प्लस एक, ठीक है, चौदह प्लस एक, और इधर जो खांचा बना हुआ है ये, इसमें आपको इन दोनों को गुणा करके लिखना है। ये हो जाएगा आपका चार इंटू एक। चौदह को एक चार में जोड़ेंगे, चौदह को एक में जोड़ेंगे तो पंद्रह हो जाएगा, पंद्रह ओब्लिक चार एकम चार। अब आधार संख्या में आधार एक दस है, ठीक है, दस का एक ही जीरो है, तो इसमें भी एक ही अंक चाहिए, तो एक ही अंक अपने इसको डायरेक्ट हम यहाँ से हटा देंगे। अगर यहाँ पे दो होते हैं, कुल मिला दो मतलब बारह होते मान लो, इस एक को हम आगे वाले में जोड़ते हैं, लेकिन अभी तो हमारा एक ही है तो इसका उत्तर हम डायरेक्ट लिखेंगे एक पाँच चार, ये इसका जो करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, ये नवा प्रश्न है, एक पैकेट में 200 पेन आते हैं और ऐसे 40 पैकेट में कितने पेन आएंगे वो आपको ज्ञात करना है। तो एक पैकेट में कितना है, 200 पेन है, आपको 40 का ज्ञात करना है। तो हम क्या करेंगे, एक पैकेट में जितने पेन है उसको पैकेट की संख्या से गुणा करेंगे। तो जब भी ऐसा सवाल आए तो आपको गुणा करना है, एक का देके ज़्यादा का पूछे तो आपको गुणा करके लिखना है।
तो दो हज़ार दो सौ को गुणा करेंगे चालीस से तो इसके दो जीरो तो इसके और एक जीरो इसका, तीन जीरो तो हम पहले ही लगा लेंगे, तीन जीरो तो इसके पहले ही लग जाएंगे। फिर इसमें गुणा करना है चार को दो से, चार दूनी आठ, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो कितना होगा आपके आठ हज़ार हो जाएगा। रूपा ने पंद्रह कॉपियाँ एक सौ पचास रुपये में खरीदी, तो बताइए एक कॉपी का मूल्य कितना होगा। ज़्यादा का देखिए एक का पूछे भाग करना है, हम क्या करेंगे एक सौ पचास में भाग देंगे पंद्रह का, जो कितना आएगा आपके दस रुपये। एक कॉपी कितने में बेची, दस रुपये में मतलब खरीदी उन्होंने। तो इसका आंसर लिखेंगे हम एक, एक कॉपी कितने में खरीदी तो दस रुपये में खरीदी। अगला प्रश्न आपके, वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जिसका बारह, छत्तीस और बहत्तर में पूरा पूरा भाग जाता है। यानी कि आपको बारह का, छत्तीस का और बहत्तर का एच सी एफ ज्ञात करना है। ठीक है, बारह, बत्तीस और बारह, छत्तीस और बहत्तर का एच सी एफ। सबसे पहले बारह के टुकड़े करेंगे, बारह के टुकड़े होंगे आपके दो, छः, फिर दो, तीन और तीन, एक। तो बारह के टुकड़े के क्या हो जाएंगे दो, दो, तीन। ठीक है, इसको हम वापस कर लेते हैं, यहाँ पे बारह के यहाँ कर लेते हैं। तो यहाँ पे आएगा बारह, दो का भाग जाएगा छः बार, फिर दो का भाग जाएगा तीन बार और तीन में तीन का एक बार। इसी प्रकार से छत्तीस का, छत्तीस के हो जाएंगे, छत्तीस का भाग दो में, दो का देंगे छत्तीस में तो अठारह बार जाएगा, अठारह में फिर दो का भाग नौ बार जाएगा, नौ में तीन का और तीन में तीन का एक बार, बस। इसी प्रकार से बहत्तर का थोड़े से इसमें से ज़्यादा हो जाएंगे, बहत्तर का भाग देना है तो फिर इसमें भाग देंगे दो का, दो का भाग देंगे तो छत्तीस बार, छत्तीस में दो का भाग देंगे अठारह बार, फिर हम अठारह में दो का भाग देंगे तो ये जाएगा आपके नौ बार, फिर नौ में तीन का भाग जाएगा तीन बार और तीन में तीन का एक बार। हमें देखो इनका ऐसी बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करनी है, ठीक है, जिसका भाग बारह में भी चला जाए, छत्तीस में भी चला जाए और बहत्तर में भी चला जाए, तीनों में भाग चला जाए। तो ऐसी संख्या ज्ञात करने के लिए आपको इन तीनों में से कॉमन निकालना है। इसमें भी दो है, इसमें भी दो है और इसमें भी दो है। तो इन सबको हम यहाँ पे लिखेंगे दो, एक तो आएगा आपके दो, एक आएगा आपके एक और दो, दो, दो और दो, एक और दो आ जाएगा, एक आएगा इसमें तीन, तीन और ये एक और तीन। तो इन तीनों को आपस में गुणा करना है, तो दो दूनी चार और चार तिया बारह इसका आंसर होगा। तो वह बड़ी से बड़ी संख्या क्या है जिसका भाग इन बारह, छत्तीस और बहत्तर में जाता है, वह है बारह। अगला प्रश्न आपका है, छूटे हुए अंकों को आपको यहाँ पे लिखना है। ठीक है, छूटे हुए अंकों को यहाँ पे लिखना है। तो छूटे हुए अंक ज्ञात करने के लिए आपको यहाँ बताना है कि इसमें से घट घटा के लिखा है या जोड़ के लिखा है। तो यहाँ पे हम पाँच और चार को जोड़ें तो यहाँ पे हो जाएगा नौ। अब ऐसी क्या संख्या जिसमें जोड़ें तो यहाँ पे आपके सात आ जाए, तो ऐसी कोई संख्या है नहीं अपने पास में एक अंक की, तो हम क्या करेंगे इनको घटाना पड़ेगा। पाँच में से चार जाएगा तो एक बचेगा। अब सात लाने तो किसमें से दो घटाए कि सात बच जाए, नहीं पता तो इन दोनों को जोड़ दो, तो दो और सात कितने हो जाएंगे, नौ हो जाएंगे, वो ऊपर लिख लो। ठीक है, अब आठ में से कितने घटाएं कि चार रह जाएं, हमें नहीं पता कि कितने घटाएं, तो फिर आठ में से चार को ही घटा लो, तो इस यहाँ उतर आ जाएगा आपके चार। ऐसे इनको घटा के लिख लेना है। ये आपके चार हज़ार तीन सौ तेरह, दो हज़ार चार सौ बत्तीस और एक सौ तिहत्तर, इन सभी का योगफल ज्ञात करना है। योगफल ज्ञात करने के लिए इसको हम यहाँ पे लिखेंगे चार हज़ार तीन सौ तेरह और दो हज़ार चार सौ बत्तीस और एक सौ तिहत्तर, इन सभी को हम यहाँ पे जोड़ करेंगे। तो तीन और दो पाँच और तीन आठ, और फिर आपके है सात और तीन दस और एक ग्यारह, असल का एक, तीन और चार सात और एक आठ और एक नौ हो जाएगा, और इधर ये चार और दो छः हो जाएंगे। इसका आंसर आएगा छः हज़ार दो नौ सौ अट्ठानवे, छः हज़ार नौ सौ अट्ठानवे इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी स्कूल को विद्यालय सुविधा अनुदान के तहत चार हज़ार रुपये प्राप्त हुए, स्कूल की विभिन्न सुविधाओं पर पच्चीस सौ रुपये खर्च हो गए, बताइए स्कूल के पास कितने रुपये शेष बचे। अब शेष की बात करें तो घटाना पड़ेगा, चार हज़ार रुपये थे उसमें से पच्चीस सौ रुपये, दो हज़ार पाँच सौ रुपये खर्च कर दिए, तो हम क्या करेंगे, चार हज़ार में से ये दो हज़ार पाँच सौ रुपये घटाएंगे, तो इनको यहाँ पे घटा लेंगे, माइनस करेंगे, ज़ीरो में से ज़ीरो जाएगा तो ज़ीरो बचेगा, ज़ीरो में से ज़ीरो जाएगा तो ज़ीरो बचेगा। अब ज़ीरो में से पाँच नहीं जाते उधार लेंगे, या दस हो जाएंगे, दस में से पाँच गए तो पाँच बचेंगे, फिर यहाँ उधार दे दिया तीन ही बचेगा, तीन में से दो जाएगा तो एक बचेगा। तो टोटल कितने रुपए बचेंगे शेष, शेष बचेंगे एक हज़ार पाँच सौ रुपये, यानी कि पंद्रह सौ रुपये। फिर आपको माप की समझ, मापन की समझ देखनी है इसमें, जिसमें घंटे, मिनट, मीटर, किलोमीटर, सेंटीमीटर के बारे में जानकारी रखनी है। तीन घंटे में कितने मिनट होते हैं, तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि एक घंटे में कितने मिनट होते हैं, एक घंटे में कितने मिनट होते हैं, एक घंटे में मिनट होते हैं साठ। ठीक है, एक घंटे में कितने मिनट होते हैं, साठ मिनट होते हैं। अब आपको तीन घंटे का ज्ञात करना है तो साठ को तीन से गुणा कर देंगे, तो साठ को तीन से गुणा करें तो ज़ीरो छः तिया अठारह, एक सौ अस्सी मिनट आपके आ जाएगा। ठीक है, एक सौ अस्सी मिनट होंगे। तो इसका जो उत्तर है वो कितना आएगा, साठ, एक सौ बीस, दो सौ चालीस, एक सौ अस्सी मिनट, तो एक सौ अस्सी इसका करेक्ट आंसर होगा। सही आंसर इसका एक सौ अस्सी मिनट। अगला प्रश्न आपके, अच्छा इसी प्रश्न में मैं आपको एक क्वेश्चन पूछता हूँ कि एक दिन में, जैसे एक दिन और रात में चौबीस घंटे होते हैं, तो आपको बताने कि बारह घंटे में, बारह घंटे में कितने मिनट होंगे। ठीक है, बारह को तीस से, बारह को साठ से गुणा करके इसका उत्तर मुझे कमेंट करके यहाँ पे बताना है।
तो तेरहवा क्वेश्चन है, एक लीटर पाँच सौ मिलीलीटर को मापने के लिए दुकानदार किस माप का प्रयोग करेगा? यानी कि एक तो लीटर पूरा और एक पाँच सौ मिलीलीटर, यानी कि डेढ़ लीटर है। तो एक लीटर और पाँच सौ मिलीलीटर में एक लीटर और पाँच सौ मिलीलीटर का ही प्रयोग करेगा तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन स। तो एक लीटर में कितने मिलीलीटर होते हैं वो आपको पता होना चाहिए। एक लीटर में मिलीलीटर होते हैं एक लीटर में मिलीलीटर होते हैं एक हज़ार। तो एक लीटर बराबर कितने मिलीलीटर होते हैं इसमें? एक हज़ार मिलीलीटर होते हैं। ठीक है, तो एक लीटर में एक हज़ार मिलीलीटर होते हैं। ऐसे ही आपको याद रखना है कि एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, एक किलोमीटर में कितना मीटर होता है, कमेंट करके बताना देखिए। तो अगला क्वेश्चन आपके ये चौदहवां है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है कि 120 सेंटीमीटर में कितने मीटर होते हैं। तो आपको पहले ये पता होना चाहिए कि एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं। तो एक मीटर में सेंटीमीटर होते हैं सौ। एक मीटर में कितने सेंटीमीटर हैं? सौ सेंटीमीटर है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सेंटीमीटर को मीटर में बदलने के लिए सौ का भाग दे देंगे, सेंटीमीटर को मीटर में बदलने के लिए सौ का भाग दे देंगे। तो ये आ जाएगा एक सेंटीमीटर बराबर कि मीटर की संख्या याद करें तो सौ का इसमें भाग देंगे, एक सौ बीस में भाग देंगे सौ का, तो इसके दो जीरो और इसके भी दो जीरो, तो इसका एक जीरो इसका एक जीरो कट जाएगा। फिर आपको भाग देना है बारह में दस का, तो एक जीरो छोड़ के पॉइंट लगा दो, एक पॉइंट दो इसका उत्तर होगा। इसका जो उत्तर कितना आएगा आपके एक पॉइंट दो मीटर। मीटर को सेंटीमीटर में बदलने के लिए किससे गुणा करते हैं? तो सेंटीमीटर को मीटर में बदलने के लिए सौ का भाग देते हैं, जबकि मीटर को सेंटीमीटर में बदलने के लिए आप सौ से गुणा करते हैं। यहाँ लिखेंगे हम सौ से गुणा करेंगे। अगला प्रश्न आपके ये, किलोमीटर को मीटर में बदलने के लिए किससे गुणा करते हैं? तो एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं? एक किलोमीटर में मीटर होते हैं एक हज़ार। तो फिर गुणा भी किससे करना पड़ेगा? एक हज़ार से गुणा करना पड़ेगा। तो हम यहाँ लिखेंगे किलोमीटर को मीटर में बदलने के लिए एक हज़ार से गुणा करते हैं। अगला प्रश्न है फिर आपका बाट से संबंधित है, बार का और बाट के प्रकार हैं। आप ये आपको याद रखना है कि एक किलोग्राम में कितने ग्राम होते हैं। एक किलोग्राम में ग्राम होते हैं एक हज़ार, ठीक है, एक किलोग्राम में एक हज़ार ग्राम होते हैं। ये तीन किलो और छः सौ ग्राम है, सात किलो पाँच सौ ग्राम है, चार किलो सात सौ पचास ग्राम है। अब इधर वापस जोड़ने पे इनमें कौन सा मिल रहा है वो उसको देख लेना है। ये देखो पाँच किलो और दो किलो कितने हो गए, सात किलो, सात किलो पाँच सौ ग्राम, सात किलो पाँच सौ ग्राम से इसको मिलान कर लेंगे तो सेकंड वाला इससे मिल जाएगा। ये कितना है, दो किलो और एक किलो तीन किलो, और तीन किलो और पाँच सौ ग्राम, तीन किलो पाँच सौ ग्राम और सौ ग्राम ये, तो तीन किलो छः सौ ग्राम, तीन किलो छः सौ ग्राम से ये वाला सौ वाला मिल जाएगा। बचा हुआ जो है वो आपका साढ़े सात सौ ग्राम वाला ये आपके इससे मिलेगा चार किलो सात सौ पचास ग्राम। दो किलो और दो किलो चार किलो, चार किलो और पाँच सौ ग्राम, और पाँच सौ ग्राम में दो सौ पचास और जोड़ें तो सात सौ पचास हो जाएगा। तो चार किलो और सात सौ पचास ग्राम इस प्रकार से इससे मिलान कर लेना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये, इसमें आपको घटाना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर है आपके क्वेश्चन है आपके ये सत्रह। सत्रहवें क्वेश्चन में आपको इनको घटाना है कि सत, बारह घंटे अठारह मिनट में से नौ घंटे सोलह मिनट घटाना है। तो यहाँ लिखेंगे हम घंटे और यहाँ एक साइड में लिखेंगे हम इसमें मिनट। घंटे में से घंटे को घटाया जाता है और मिनट में से मिनट को घटाया जाता है। तो बारह घंटे और अठारह मिनट है और इधर नौ घंटे और सोलह मिनट है। तो अठारह में से सोलह को घटाना है और बारह में से नौ को घटाना है। तो अठारह में से सोलह जाएगा तो ये दो बचेगा, इसका उत्तर आठ में से छः गया तो दो, दो में से एक में से एक गया तो ज़ीरो, नौ में दो में से नौ नहीं जाते, उधार लेंगे बारह में नौ हो जाएगा तो तीन बचेगा। तो ये कितना हो जाएगा आपका तीन घंटे और मिनट कितने आपके दो मिनट, तो तीन घंटे और दो मिनट इसका आंसर होगा। अगला प्रश्न आपके जोड़ करनी है, नौ घंटे और सोलह मिनट, आठ घंटे और पचास मिनट, सात घंटे और पैंतालीस मिनट, इन सभी की यहाँ पे जोड़ करनी है। तो घंटे को घंटे में जोड़ेंगे और मिनट को मिनट में जोड़ेंगे। यहाँ लिखेंगे घंटे और साइड में लिखेंगे हम इसमें मिनट। घंटे कितने, नौ घंटे और मिनट कितना है सोलह, आठ घंटे और मिनट कितने हैं पचास, सात घंटे और मिनट कितने हैं पैंतालीस। इन सभी की यहाँ पे जोड़ करनी है। जोड़ करनी तो हम यहाँ पे लाइन खींचेंगे और इनको यहाँ पे प्लस करेंगे। तो छः और ज़ीरो, ज़ीरो, ज़ीरो और छः और ज़ीरो छः और छः में पाँच जोड़ेंगे तो एक, ग्यारह का एक आ जाएगा, हासिल का एक आएगा। फिर आपको जोड़ करनी है पाँच और एक छः और चार दस और एक ग्यारह, तो ग्यारह के यहाँ पे लिखेंगे एक और एक आगे ये हासिल आ जाएगा। तो इसमें हम ग्यारह का आगे हासिल नहीं लगाएंगे, इसको यहीं पर रखेंगे क्योंकि मिनट में ये अलग होते हैं। तो अब इस, इसको जोड़ करेंगे घंटे को, तो ये हो जाएगा आपका नौ और आठ सत्रह, सत्रह और सात कितने हो जाएंगे चौबीस, सत्रह और सात चौबीस। ये चौबीस तो घंटे और एक सौ ग्यारह मिनट हो रहा है। अब एक सौ ग्यारह मिनट है तो इस एक सौ ग्यारह मिनट को आप घंटे में बदलेंगे तो इसमें कितने मिनट हो जाएंगे, साठ तो मिनट अलग निकल जाएंगे और बचेगा वो मिनट हो जाएगा। तो ये बचेगा आपके एक और इक्यावन, यानी कि एक घंटा और इक्यावन मिनट है। तो एक घंटा हम इसमें जोड़ देंगे और तो ये कितना बचेगा इधर, इधर बच जाएगा आपके, ये तो इधर चौबीस और एक पच्चीस हो जाएगा और इधर बचेगा आपके इक्यावन मिनट, इक्यावन मिनट और घंटे कितने हो गए चौबीस और एक पच्चीस घंटे। तो याद रखेंगे हम इसको पच्चीस घंटे और इक्यावन मिनट को। अगला प्रश्न है फिर आपका ये कि अनु बाजार से दो किलोग्राम गोभी, तीन किलोग्राम ककड़ी, तीन किलोग्राम सात सौ ग्राम आलू और दो किलो पाँच सौ ग्राम भिंडी खरीदती है। थैली का भार है जो निम्न प्रकार रहता है, निम्न प्रकार ज्ञात करना है। एक तो आलू का और भिंडी का कुल भार ज्ञात करना है।
आलू कितने? आलू है हमारे पास में तीन किलो सात सौ ग्राम। तो तीन किलोग्राम और सात सौ ग्राम इसमें जोड़ करनी है भिंडी का बार। भिंडी कितनी है? दो किलो पाँच सौ ग्राम। तो ये हो जाएगा आपका दो किलोग्राम और पाँच सौ ग्राम। तो ये हो जाएगा दो और तीन, पाँच पाँच किलो तो ये हो गई। सात सौ ग्राम ये और पाँच सौ ग्राम ये कितनी हो जाएगी? बारह सौ ग्राम। तो बारह सौ ग्राम में कितना होता है? बारह सौ ग्राम का मतलब ये होता है एक किलो और दो सौ ग्राम। तो एक किलो इसमें जोड़ देंगे तो पाँच और एक कितना हो जाएगा? छः किलो। तो कुल वजन हो जाएगा छः किलो और दो सौ ग्राम। छः किलो और दो सौ ग्राम इसका सबसे कम बार वाली सब्ज़ी कौन सी? तो सबसे कम बार वाली सब्ज़ी है गोभी, दो किलो गोभी। तो इसमें आपके गोभी भरना है। और सबसे ज़्यादा बार वाली सब्ज़ी ये तीन किलो सात सौ ग्राम के आलू, तो इसमें लिखेंगे हम इसमें आलू, ये सबसे ज़्यादा है। तो <clears throat> इस प्रकार से इसका उत्तर आपको यहाँ से लिख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है उन्नीसवां, आपको हल करके लिखना है। एक आयताकार मैदान की लंबाई बीस मीटर है, चौड़ाई तीस मीटर है। तो आपको इसमें मैदान का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। इसमें लिखेंगे हम आयत का लंबाई, आयत की लंबाई कितनी है? आयत की लंबाई दे रखी है हमें बीस मीटर, ठीक है, और इसकी चौड़ाई कितनी है? चौड़ाई हमें दे रखी है तीस मीटर। तो बीस मीटर तो लंबाई और तीस मीटर इसकी चौड़ाई है। हमें ज्ञात करना है आयत का, इसका मैदान का क्षेत्रफल। तो आयताकार मैदान का क्षेत्रफल, आयताकार मैदान का क्षेत्रफल, आयत का क्षेत्रफल क्या होता है? लंबाई इंटू चौड़ाई, लंबाई इंटू चौड़ाई कर लेंगे इसको, लंबाई गुणा चौड़ाई, ये आयत का क्षेत्रफल होता है। लंबाई कितनी है? बीस मीटर, चौड़ाई कितनी है? तीस मीटर। इन दोनों को हम गुणा करेंगे तो दो जीरो पहले लगा लेंगे एक, एक दोनों के, दो को तीन से गुणा करें तो छः हो जाएगा। तो उत्तर कितना आएगा आपके? छः सौ, ये मीटर में है तो यहाँ लिखेंगे वर्ग मीटर, क्योंकि क्षेत्रफल को वर्ग मीटर में लिखा जाता है। अगला प्रश्न है फिर आपके इस आकृति का आपको परिमाप ज्ञात करना है। परिमाप ज्ञात करने के लिए आपको यहाँ पे इन सभी की जोड़ करनी है। जैसे हम यहाँ पे यहाँ से लेते हैं, हम यहाँ से पाँच सेंटीमीटर ये, दो, पाँच, दस, पाँच, दो और पाँच, इन सभी की यहाँ पे जोड़ करनी है। तो पूरी आकृति का परिमाप ज्ञात करने के लिए तो परिमाप बराबर इन सभी की जोड़ करेंगे। सबसे पहले आएगा ये पाँच सेंटीमीटर प्लस पाँच सेंटीमीटर प्लस, सबको हम जोड़ लेते हैं, पाँच प्लस दो प्लस पाँच प्लस दस और प्लस में आएगा पाँच प्लस दो और प्लस में पाँच। इन सब की जोड़ करेंगे तो पाँच और पाँच दस, दस बीस, दस तीस, तीस और दो दो चार, तो उत्तर कितना हो जाएगा आपके चौंतीस सेंटीमीटर। इसका परिमाप कितना आएगा आपके चौंतीस सेंटीमीटर।
आगे का जो प्रश्न है वो आठ नंबर का प्रश्न आपके ये पैटर्न से संबंधित है, ठीक है। इसमें आपको पैटर्न ज्ञात करना, अगला पैटर्न क्या होगा। इसके तीन कोने, इसके चार कोने, इसके पांच कोने, तो बताओ अब कितने कोने होंगे? छः कोने वाला होगा। तो छः कोने वाला आपके उत्तर स में दे रखा है, एक दो तीन चार पाँच और छः। तो इसका जो सही आंसर है वो कितना हो जाएगा आपके ऑप्शन सी हो जाएगा। इसको षटकोण कहते हैं। नेक्स्ट है इसमें पच्चीस, तीस, चालीस, पचपन। इसमें देखो पाँच का अंतर है, इसमें दस का और इसमें पंद्रह का। तो अब कितने का अंतर होगा? पाँच, दस, पंद्रह, अब आपके अंतर होगा आपके बीस का। तो पचपन में बीस जोड़ेंगे तो पचपन में बीस जोड़ दो पचहत्तर हो जाएंगे ये सेवेंटी फाइव। सेवेंटी फाइव आपके ऑप्शन स में दे रखा है। अगला जो प्रश्न है आपके सड़क सुरक्षा सप्ताह 2024 में प्रतिदिन यातायात के नियमों का पालना नहीं करने वाले व्यक्तियों की संख्या दी गई है। सोमवार को तीन व्यक्ति पालन नहीं करते, मंगलवार को पाँच ने पालन नहीं किया, बुधवार को सात ने, गुरुवार को दस ने और शुक्रवार को छः व्यक्तियों ने और शनिवार को एक व्यक्ति ने यातायात नियमों का पालन नहीं किया। अब आपको इसमें क्या है, ग्राफ बनाना है। ग्राफ बनाने के लिए इसका दंड आलेख खींचना है। तो एक को तो लेंगे हम एक्स अक्ष पे, ऊपर वाले का तो एक्स अक्ष पे आएगा, ये नीचे वाले का वाई अक्ष पे आ जाएगा। ये हम आड़ी लाइन पे ले लेंगे, ये वाला हम खड़ी लाइन पे ले लेंगे वाई अक्ष वाला। तो वाई अक्ष पे ये जो संख्या कहाँ तक है, दस तक है, तो हम एक एक की गिनती में एक एक ले लेंगे और वार एक एक के बराबर में एक एक आ जाएगा। या फिर ऊपर हम इसमें वार ले लेते हैं, इधर इसको हम इधर ले लेते हैं, इधर तो आ जाएगा आपके दिन, ठीक है, इधर दिन आ जाएगा। जैसे यहाँ पर आ जाएगा आपके सोमवार, इधर आ जाएगा आपके मंगलवार, इधर आ जाएगा ये बुधवार, ये आ जाएगा आपके गुरुवार, यहाँ पर आ जाएगा आपके शुक्रवार, यहाँ पर आएगा आपके शनिवार और यहाँ पर आ जाएगा ये रविवार। तो ठीक है, शनिवार तक ही है इसमें, तो शनिवार तक ही ले लेंगे। गिनती कहाँ तक है, दस तक है, तो यहाँ पे आएगा आपके एक, यहाँ पे आएगा दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये आएगा आपके सात, और यहाँ पे ये आठ, नौ और ये आ जाएगा आपके दस। अब इसका आपको ये यहाँ पे दंड आलेख बनाना है। तो दंड आलेख बनाने के लिए इसमें देखना है कि सोमवार को कितना है, तो सोमवार को है तीन, तो सोमवार को कितना है, तीन है, तो इसको हम यहाँ पे तीन तक ले जाएंगे। ये सोमवार वाला तीन तक आ जाएगा, ठीक है। इसका उत्तर आपके यहाँ पे ये बना लेना है। फिर मंगलवार को कितना है, मंगलवार को पाँच, तो मंगलवार वाला कहाँ तक जाएगा, ये पाँच तक जाएगा। ये मंगलवार वाला ये पाँच तक चला गया। फिर इन दोनों को मिलान कर लेंगे। और बुधवार कितना है, बुधवार में है सात, तो बुधवार को ले जाएंगे छः से थोड़ा सा आगे, इसको थोड़ा सा हम आगे ले जाएंगे सात तक, ये बुधवार वाला सात तक चला जाएगा।
इसको सात से मिलान कर लेंगे। और शुक्र गुरुवार वाला कितना ये? गुरुवार वाला है अपने पास में दस, तो इसको दस पे मिलान कर लेंगे। क्योंकि इधर ये ग्राफ चौड़ाई में कम है और इधर लंबाई में ज़्यादा, इसलिए मैंने इसको इस प्रकार से बनाया। तो गुरुवार वाला कितना हो जाएगा ये? दस, ये गुरुवार वाला पूरा दस पे आ जाएगा। और इसमें शुक्रवार को कितना है? शुक्रवार को है छः, तो शुक्रवार और ये बुधवार का सेम ही है, छः छः, इसको ले लेंगे हम छः तक, शुक्रवार का छः तक चला जाएगा, ये शुक्रवार का छः तक, इन दोनों को मिलान कर लेंगे। अब आपका है शनिवार, शनिवार का कितना है? चार, तो शनिवार का जाएगा ये चार तक। इस प्रकार से आपको ये इसका जो ग्राफ है वो बना लेना है। अगला प्रश्न आपके ये, इसमें पैमाना लिखना, तो पैमाना भी लिख लेते हैं हम यहाँ पे। पैमाना लिखेंगे हम एक्स, एक तो ये खड़ी लाइन है, ये आपका वाई एक्स और ये इसमें आड़ी लाइन एक्स अक्ष। तो पैमाना लिखेंगे हम यहाँ पे, पैमाना एक्स अक्ष पर कितना है? एक्स अक्ष पर एक बड़ा खाना, एक बड़ा खाना बराबर कितने हैं? एक, ठीक है, एक व्यक्ति, एक व्यक्ति। और तो इसी प्रकार से वाई अक्ष पर देखेंगे, वाई अक्ष पर पैमाना क्या लिखेंगे? वाई अक्ष पर पैमाना लिखेंगे एक बड़ा खाना बराबर एक दिन, ठीक है, इसमें एक एक दिन है और इसमें एक एक व्यक्ति का अंतर, बस इस प्रकार से ये पैमाना भी आपको लिख लेना है। अब आपको इसका दूसरा प्रश्न है कि विद्यालय स्वस्थ में स्वच्छता पर ध्यान रखने तो साबुन का उपयोग किया जाता है। यदि एक साबुन छः दिन तक चलता है तो विद्यालय में लाए गए छः साबुन कितने दिनों तक चलेंगे? तो एक दिन में एक साबुन कितने दिन चलता है? एक साबुन चलता है छः दिन, एक साबुन चलता है छः दिन, ठीक है। तो आपको कितने पास, आपके पास में कितने साबुन है? छः साबुन है। तो छः साबुन कितने दिन चलेंगे? तो छः इंटू छः कर देंगे, ठीक है, इतने दिनों के बराबर आ जाएगा। तो छः छः कितना हो जाएगा? छत्तीस दिन हो जाएगा। यहाँ पे कितना आएगा? छत्तीस दिन हो जाएंगे। तो छत्तीस दिनों तक वो साबुन चलेगी। तो ऐसे आपको ये पूरा सवाल सोल्व कर लेना है। इससे पहले मैंने आपके जो पर्यावरण है, आपका पर्यावरण का जो पूरा पेपर वो अपलोड कर रखा है वो आप देख लेना। हिंदी का भी अपलोड कर रखा है वो भी देख लेना और इंग्लिश का भी देख लेना। चारों विषय के पेपर मिल जाएंगे। अगर आपको पेपर नहीं मिले तो ये व्हाट्सअप नंबर है अपने पिचहत्तर अड़सठ पैंतीस डबल जीरो उनसत्तर, इस पर मैसेज कर देना। और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अभी भी, अब अगर आप सब्सक्राइब नहीं किया तो आपको जो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और इस ऐप को डाउनलोड कर लेना। यहाँ पर आपको मॉडल पेपर वगैरह सभी उपलब्ध करवा दिए गए हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस ऐप को डाउनलोड जरूर कर लेना। मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।